इस दुनिया में कववा एक ऐसा प्रामी है जिसे किसी भी अच्छा या फिर बुरे की जानकारी उसके गटने से पहले ही हो जाती है दरसल प्राचीन समय से ही हमारे समाज में कववे को लेकर सुब या फिर असुब सगुन या फिर अपसकुन इत्यादी से जुड़ी बातों का उल्लेक किया गया आपको हम बता दें कि सकुन सास्तर में कववे से जुड़ी अनेक रोचक जानकारियों के बारे में बताया गया है ऐसे में आज हम आपको कववे से जुड़ी 14 सुब संकेत के बारे में बताने वाला है इस वीडियो के माद हमसे आपको 14 सुब सक्गेट की कवू आपको देता है इसके बारे में मैं आपको बताने वारा हूँ तो वीडियो को ध्यान से पूरी तरह से समझने की कोशिश कीजिएगा तभी आपको वीडियो समझ में आ पाएगा और इसका आपको जादा से जादा उ न्योटिफिकेशन बेल को जरु दोन कर दिजोник सब्सक्राइब करने के साथ साथ है को नेकर आपको फिर मानिता है कि यदि कॉओं ऑर मुह में रेत या फिर और इपर आज या फिर गीलिमी या फिर फेल भर कर आपके घर लिया तो ही इससे क्या होता है ऐसा भी माना जाता है कि यह एक अचानक से धन प्राफ्थी के संकेट कववा को दीता है तीसरा बैसाग के महने में इस कववा घरे भरे बेश पर अपने पूशली का निर्मान करता है तो यह एक संकेट होता है और यह संकेट दर्साता है कि उस जगव पे बारिस होने वाली है ज़ो था यदि सुर्योदे से के समय कववा आपके घर में के सामने बोलता है तो यह आपके प्रतिष्ठा और धन में विर्धी का सुचक होता है यात्रा के समय दि कववा आपके सामने किसी बर्तन में मुह दुबा कर पानी पिता हुआ नजर आ जाए तो यह धनलाव के संकेत आपको देता है और आपकी यात्रा भी सफल होती है साथ ही साथ प्राता काल्म यदि कववा आपके पैर को सपर्ष करके जाए तो यह आपकी उलती और धान प्राप्ति के संकेत कववा आपको देकर पुझाता है। ठीक दो पहर से पहले यदि कववा पूरण या फिर उत्तर दिसाह से पेड़ पर बैठे कववे की आवाज सुनाई दे दे तो इसे स्त्री सुख का भी संकेत माना गया है। अठवा अठवा सुबह सुखर उठने के बार यदि कववा आपको गहर पर आकर वर्लें लगता है। तो यह समझे लोग कि आपके घर में किसी भी अतिती का आगमन होने वाला । और यह एक संकेत कववे की तरफ कि आपके घर में कोई अतितिवी आने वाला है। 9. रास्ते में यदी दो कववा तोरण पर बैठे हुए नजर आ जाए तो यह मनोवांचित फल मिलने का संकेत होता है 10. यात्रा पर जाते समय यदी कववा आपके दाहिनी तरफ से निगल जाए 11. रास्ते में जाते समय कववा यदी दोरण पर बैठा नजर आ जाए तो समझनू कि आपको मनोवांचित फल की प्राप्ति होता है 11. यदी कववा आपने चोच में किसी वस्तर का टुकड़ा लेकर उड़ता हुआ नजर आ जाए तो यह आपके लिए बहुत ही जड़ा सुब्र संकेत है 12. रास्ते में यदी कववा आपने मुह में रोटी का टुकड़ा या फिर मांस का टुकड़ा लिए दिख जाए 12. इसमोश हमी का आपकी इच्छा पूरी होने वाली है आपको कॵवा आज के उड़ियो में बने आपको 14 oblig आपको 9 यह कॵवा आप रोजाना देता रहता कि को 3 वह एक कॵवा दिख तो वो पुछ ना कुछ तो संकेत आपको डेटा रहता तो इसी तरह से मने आपको 14 सुम संकेत के वारे में बता है उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आप और इस वीडियो को अगर पसंद आप तो वीडियो को लाइक जरूर करें अगली वीडियो के साथ तब तक अपना ध्यान रहें को धन्यवाद